नमस्कार दोस्तों, मैं दिग्विजय सिंह आप सबका बहुत स्वागत करता हूं Digvijay Economica में। कैसे हैं आप लोग और कैसे चल रही है आपकी जीत की तैयारी? I am audible, क्या आप लोग मुझे सुन सकते हो? I am audible, क्या आप लोग मुझे सुन पा रहे हो? जल्दी से मैसेज करिए, आप लोग मुझे सुन पा रहे हो? सुन पा रहे हो आप लोग मुझको? I am audible? Hello, I am audible, क्या आप लोग मुझे सुन पा रहे हो? राहुल, क्या आप लोग मुझे सुन पा रहे हो? इरशाद, ओके। चलिए, बदना मिश्रा गुड एंड नमस्ते, आप लोग मुझे सुन पा रहे हो? I am audible? जल्दी से मैसेज करिए, क्या आप लोग सुन पा रहे हो मुझको? Good evening Pratima, Mohit hello, Supriya ji sir. चलिए चलिए, I am audible, clear हो गया कि आप लोग मुझको सुन पा रहे हो। बहुत आप लोगों का स्वागत, काफ़ी काफ़ी दिन बाद जो है लाइव आपसे मुलाकात हो रही है। चलिए आज हम बात करेंगे, नेट का रिजल्ट आ गया है, आपने देखा कि नेट का रिजल्ट आ गया है, बहुत लोग सफल हुए हैं, बहुत लोग प्रयास किए हैं और प्रयास करने के बाद कुछ लोगों का नेट निकला है, कुछ लोगों का नेट नहीं निकला है। लेकिन सबसे महत्वपूर्ण है इस कंपटीशन में प्रयास करना। अगर आप प्रयास करेंगे तो समझेंगे कि आपसे गलतियां कहाँ हुई हैं, इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि प्रयास किया जाए। जहां तक मैं आपसे ये बात करूं कि नेट एग्जाम को आप कैसे निकाल सकते हो, तो मेरा सिंपल सा मानना है कि अगर आपने मास्टर ठीक से किया है और आप अपने सिलेबस को एक बार पढ़े हो तो आप नेट निकाल सकते हो। बेहतर जो स्ट्रेटजी की बात की जाती है कि बहुत एक स्ट्रेटजी बनाना है और उसको फॉलो करना है, तो वो सिर्फ और सिर्फ जेआरएफ के लिए मैं करता हूं। नेट के लिए मेरा ये मानना है कि अगर आप सिंसियर हो और आपके पास अच्छी किताबें हो और आप चाहते हो कि मैं नेट निकाल लूं तो आपका नेट निकल जाता है। ये सिंपल सा मेरा मानना है कि नेट निकालना कोई बहुत बड़ी यूनिक आपने कोई काम नहीं किया है। आप सिर्फ जो अपने मास्टर का सिलेबस है अगर उसको आप ठीक से कवर किए हो तो आपका नेट निकल जाएगा। एक्चुअली जब मैं बात करता हूं तो ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है कि हम जेआरएफ के लिए स्ट्रेटजी बनाएं, क्या हो सकता है, कैसे हो सकता है। तो जो विगत वर्ष के प्रश्न आए हैं उसमें मैं देखता हूं कि आजकल जो ट्रेंड्स है थोड़ा सा चेंज लगता है, इंडियन इकोनॉमी के ऊपर फोकस ज़्यादा हो रहा है। और मेरा मानना है कि हम लोग इतना ज़्यादा micro macro international statistics econometrics पे ध्यान देते हैं कि इंडियन इकोनॉमी के बहुत सरल क्वेश्चन को गलत करके आते हैं। अगर एक छोटा सा मैं डेटा उठा के देखूं कि जैसे कि आपको थोड़ा सा क्लियर हो जाए नेट जेआरएफ का जो इस बार रिजल्ट आया है उससे, तो मुझे लगता है कि अगर आप इस बार का रिजल्ट देखो तो जो अनरिजर्व्ड कैटेगरी है, अनरिजर्व कैटेगरी जिसको कई बार आप गलत फहमी में जनरल कहते हो, ये अनरिजर्व्ड होता है जो सब लोग आ सकते हैं, उसके लिए जो असिस्टेंट प्रोफेसर की मेरिट है वो 192 है। 192 का मतलब ये है कि अगर आप आउट ऑफ 150 96 क्वेश्चन सही करके आए हो तो आप आसानी से जो है नेट निकाल सकते हो। और जेआरएफ के लिए अगर जहां तक बात करें तो 212 नंबर पे आपने जेआरएफ निकाला है। 212 जो है अगर आपको मार्क्स मिले, मतलब 106 क्वेश्चन अगर आप सही कर दिए हैं, 106 क्वेश्चन आउट ऑफ 150, तो आपका जेआरएफ हो गया। तो इसका मतलब आप सोचो कि अगर आप 73% नंबर लाते हो जनरल में, 73%, तो आप जेआरएफ हो जा रहे हो। और 73% पे आपका लगभग लगभग जेआरएफ हो जा रहा है और लगभग 64 पे आप जो है असिस्टेंट प्रोफेसर बन जा रहे हो, 64%। तो जरा सोचो कि आप जो बाहर होते हो, क्या उसका रीजन ये है कि बहुत ज्यादा जो टिपिकल क्वेश्चन है उसको आप गलत करके आए हो? देखो ध्यान से सुनो जो मैं बात कर रहा हूं, मुझे लगता है कि इसलिए आप बाहर नहीं होते हो कि आपने बहुत टफ क्वेश्चन को गलत किया है। बहुत टफ क्वेश्चन है तो वो सबसे गलत हो जाएगा। लेकिन अगर एक अनरिजर्व कैटेगरी का बच्चा अगर 106 क्वेश्चन पे हुआ है तो इसका मतलब 44 क्वेश्चन उससे गलत हुए हैं, 44 क्वेश्चन फर्स्ट पेपर और सेकंड पेपर मिला के, मतलब मान लो कि 20-20 क्वेश्चन दोनों में गलत हुए हैं, 20 से 22 क्वेश्चन दोनों में गलत हुए, तो टफ क्वेश्चन तो सबके गलत हो जाएंगे। इसके लिए होता यह है कि आप सिलेक्शन इसलिए नहीं पाते हो कि आपका टफ नहीं, आप आसान क्वेश्चन गलत करके आते हो। This is the simple simple जो है एक आप कहिए कि एक प्रॉब्लम है जो हमारे साथ था कि हम ह्यूमन एरर ज्यादा करते हैं, आसान चीजों को भी गलत करके आते हैं। सिर्फ कॉम्प्लेक्स और टफ चीजों को ही गलत नहीं करते हैं, हम आसान चीजों को भी गलत करते हैं। तो यही करना है कि हम आसान चीजों को गलत ना करें। टफ, बहुत टफ क्वेश्चन, देखो जब पेपर सेटर से कहा जाता है कि पेपर सेट करिए तो उसको साफ साफ इंस्ट्रक्शंस होता है एनटीए का, यूजीसी का कि 10 क्वेश्चन ऐसा बनाओ कि टीचर भी ना कर पाए, सिंपल। और मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि 10 क्वेश्चन कोई टीचर नहीं कर सकता है, चाहे वो यूपीएससी का हो चाहे वो एनटीए का हो। तो दस क्वेश्चन से आठ क्वेश्चन ऐसा होता है कि जो बाउंसर टाइप का होता है वो सबसे गलत होगा। दिक्कत यह है कि हम आसान प्रश्न गलत करके आते हैं, बहुत आसान। तो मेरा यह मानना है कि आपको एक बार पूरे सिलेबस को कवर करना चाहिए। पूरे सिलेबस को कवर करिए, साइड नोट्स बनाइए, माइक्रो नोट्स बनाइए, हर सेक्शन के ऊपर वेट दीजिए। सिर्फ किसी एक सेक्शन को पकड़ के बैठ जाना समस्या का समाधान नहीं है। देखिए जैसे कि आप देखो इंडियन इकोनॉमी पे बहुत प्रश्न पूछे गए और इंडियन इकोनॉमी में मैं देखता हूं कि बहुत बच्चे मेहनत करते हैं लेकिन इंडियन इकोनॉमी पे कम मेहनत करते हैं, तो इंडियन इकोनॉमी से ही क्वेश्चन आपका गलत हो जाता है। तो मेरा ये मानना है, आपसे ये कहना है कि आप लोग ध्यान दीजिए, फोकस करिए और हर चीजों के ऊपर आपका अपना नोट्स एक बनाने का प्रयास करिए। हम आपको नोट्स प्रोवाइड करेंगे, जैसा कि मैं कहा हूं कि आपको नोट्स सबकी मैं प्रोवाइड कराऊंगा, तो आ, बहुत अच्छा नोट्स प्रिपेयर हो रहा है जो आपके आ, मुझे लगता है कि वो बुक का सब्स्टिट्यूट हो सकता है, लेकिन फिर भी आपको अपना नोट्स लिखना चाहिए ताकि वो मेमोराइज रहे, हमेशा जो है चीज़ें याद रहे। साथ ही साथ मैं आपसे जरूर कहूँगा कि आप लोग जो मेरा टेलीग्राम चैनल है Digvijay Economica, उसको जरूर ज्वाइन करिए, क्योंकि रात नौ बजे हम लोग जो है एक क्विज भी लेके आ रहे हैं और साथ ही साथ जो भी इंपॉर्टेंट न्यूज है जो करंट से रिलेटेड हो सकता है कि जो बहुत क्वेश्चन नेट में पूछा जा रहा है उसके ऊपर भी डेली हमारा प्रयास है कि आपको कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज डेली दिया जाए जिससे आप अपडेट रहे। तो पूरा का पूरा हम फोकस कर रहे हैं, आप पूरा फोकस करिए तो चीजें बहुत अच्छा हो जाएंगी। अगर आप इसी चीज को अगर आप ईडब्ल्यूएस पे आ जाओ तो ये देखो 172 कितना, मतलब 86 क्वेश्चन अगर सही किया है बच्चा तो सेलेक्ट हो गया है। अगर आप 198 पे आ जाओगे तो मतलब 99 मार्क्स करके ईडब्ल्यूएस। अगर ओबीसी का अगर आप बात करो, ज्यादा संख्या अगर ओबीसी का आप ले लो तो 170 पे आपका हो गया, पचासी क्वेश्चन करके आप हो गए हो 170 नंबर पे असिस्टेंट प्रोफेसर, और 196 पे आप जेआरएफ हो गए। तो बहुत बड़ी बात नहीं है 98 क्वेश्चन करना, इसमें बावन क्वेश्चन आपने गलत किया हुआ है। तो बेटा ये है ना, ये है ना कि बहुत टफ नहीं है। मैं कहना यही चाहता हूं कि हथियार डालने की आवश्यकता नहीं है। अगर आप लगोगे, मन से लगोगे तो चीजें हो जाएगी, आसान है। अगर आप ओबीसी सेक्शन से आते हो, वर्ग से आते हो, तो 196 पे आपको जेआरएफ मिला है, मतलब आप 150 में से 98 क्वेश्चन अगर आप सही किए हैं तो आप जेआरएफ के लिए क्वालिफाई हो गए। और एससी कैटेगरी से अगर आप हैं तो 176 पे आप जेआरएफ के लिए क्वालिफाई कर गए। तो आप जरा सोचो 176 का मतलब आप देखो कोई बहुत बड़ी बात नहीं है कि आप जो है इसमें जो है आप कर ना सके। अगर आप चाहोगे तो 176 मार्क्स आसानी से ले सकते हो, तो इसमें जो है आप कर सकते हो। बस आपको अभी से अपना विल पावर स्ट्रांग करना होगा और एक बार लगना होगा अच्छे से। आज जिस टॉपिक को मैं आपसे कवर करना चाहता हूं वो इंडियन इकोनॉमी का एक टॉपिक है। क्योंकि इंडियन इकोनॉमी पे बात बहुत कम होती है, तो आइए हम थोड़ा सा आपसे आज इंडियन इकोनॉमी पे बात करें। और जो है चीजों को आगे बढ़ाया जाए। तो इंडियन इकोनॉमी में हम बात आज करते हैं आपसे mixed economy के ऊपर, मिश्रित अर्थव्यवस्था के ऊपर। देखिए, जब भारत स्वतंत्र हुआ दोस्तों, तो भारत के सामने दो तरह की विचारधाराएं थी जिस पे आप आगे बढ़ सकते थे। एक था पूरी की पूरी कैपिटलिज्म, दूसरा था सोशलिज्म। नेहरू जी के नेतृत्व में हम लोगों ने चुना था mixed economy का पैटर्न। हम लोग चाहते थे एक ऐसी अर्थव्यवस्था बनाएं जो mixed economy के पैटर्न पे, मिश्रित अर्थव्यवस्था के पैटर्न पे काम करे। तो पहला ही सवाल जो देखिए कई बार पूछा गया है कंपटीशन में कि mixed economy होती क्या है, इसका जो है डेफिनेशन क्या है, इसका जो है कॉन्सेप्ट क्या है, आइए उसको हम सिखाते हैं कि mixed economy का जो कॉन्सेप्ट है वो क्या है। देखिए, एक mixed economy एक ऐसी इकोनॉमी होती है जिसमें कैपिटलिज्म और सोशलिज्म दोनों के कैरेक्टरिस्टिक एक साथ एग्जिस्ट करें। मतलब एक ऐसी इकोनॉमिक पैटर्न जिसमें कैपिटलिज्म के characteristics as well as socialism के कैरेक्टरिस्टिक्स एक साथ, coexistence of capitalism and socialism, मतलब समाजवाद और पूंजीवाद का जहां एक साथ अस्तित्व हो या उनके कुछ बेसिक कैरेक्टरिस्टिक्स एक साथ मिल जाए, तो इसी को हम कहते हैं दोस्तों mixed economy. Mixed economy में समाजवाद और पूंजीवाद के दोनों ही तत्वों का जो है एक क्या होता है, मिश्रण होता है। अब देखो, जब मैं कहता हूं लेजेस फेयर कैपिटलिज्म, निर्बाध पूंजीवाद, इसका मतलब क्या होता है, और जब मैं कहता हूं समाजवाद तो इसका मतलब क्या होता है। जब मैं निर्बाध पूंजीवाद की बात करता हूं, लेसेस फेयर कैपिटलिज्म, तो इसका जो रिप्रेजेंटेटिव जो इकोनॉमी रहा है वो रहा यूएसए। यूएसए में निर्बाध पूंजीवाद मतलब पूरी तरह से मार्केट फोर्स के ऊपर डिटरमाइन था, सब कुछ मार्केट कर लेगा ऐसा उनका मानना है। इसका मतलब अगर जब कोई इकोनॉमिक एजेंट ये मान के चले कि सब कुछ प्रॉफिट या मार्केट ही डिटरमाइन कर देगा, लाइक एग्जांपल कि मार्केट सब कुछ कर देगा, इसका मतलब यह है कि जब कोई इंडिविजुअल इंटरप्रेन्योर है वो अपने लाभ के लिए काम करे, एक इंडिविजुअल कंज्यूमर है वो अपने यूटिलिटी सेटिस्फैक्शन को मैक्सिमम के लिए काम करे, तो जब लाभ प्रेरित अर्थव्यवस्था है कि सब लोग अपने अपने लिए काम करें, दैट इज द कैपिटलिज्म. इसी को बोलते हैं कि जब इंटरप्रेन्योर, उद्योगपति, फर्म अपने लाभ के लिए काम कर रहा है, कंज्यूमर अपने जो है उपयोगिता बढ़ाने के लिए काम कर रहा है, तो ऐसी अर्थव्यवस्था को आप बोलोगे कैपिटलिज्म, जिसमें बहुत हद तक जो डोमिनेंट रोल होता है वो प्राइवेट का होता है, और जो private ownership on the factor of production, जो उत्पादन के साधन होते हैं उस पर जो प्राइवेट ओनरशिप होता है, ओके ना, उस पर क्या होता है, प्राइवेट ओनरशिप होता है, और ये जो होता है प्राइवेट सेक्टर डोमिनेंट। वहीं जब समाजवाद की बात करिएगा तो यूएसआर आपने सुना होगा, संयुक्त संघ जब था, रसिया टूटा नहीं था, तो वो सबसे बड़ा रिप्रेजेंटेटिव था सोवियत संघ रूस, और उसके उसमें क्या था, गवर्नमेंट का रोल बहुत इंपॉर्टेंट है, जो उत्पादन के साधन थे उस पर सामाजिक नियंत्रण या सरकार का नियंत्रण था।
तो देखो, जब हम लोग स्वतंत्र हुए तो हमारे सामने ये था चैलेंज कि हम किस प्रणाली को अडॉप्ट करें। तो नेहरू जी के नेतृत्व में हम लोगों ने mixed economy की पैटर्न अडॉप्ट की, जिसमें समाजवाद और पूंजीवाद के दोनों लक्षण थे। मतलब आप देखोगे हमारे वहां समाजवादी भी स्थापना थी, सरकारों का भी बहुत हद तक नियंत्रण था इकोनॉमिक एक्टिविटीज के ऊपर, और प्राइवेट सेक्टर भी था, मार्केट भी था। तो जब दोनों को एक साथ हम मिला के चलते हैं, समाजवाद और पूंजीवाद, और दोनों का कोएग्जिस्ट एक साथ होता है, तो that call mixed economy. This is the fundamental concept of the mixed economy. आप ध्यान से सुनिए, mixed economy का मतलब है कि जब सम, जब समाजवाद और पूंजीवाद के लक्षण एक ही साथ हों तो इसको हम बोलेंगे mixed economy, मिश्रित अर्थव्यवस्था। लेकिन जब आप किताबी आते हैं तो बोला जाता है एक ऐसी अर्थव्यवस्था जिसमें सरकार के साथ निजी क्षेत्र का भी अस्तित्व हो, that is the mixed economy. ये आपके एग्जाम में कई बार पूछा गया है कि mixed economy में क्या है, सरकारी क्षेत्र है और सरकारी क्षेत्र के साथ निजी क्षेत्र। अब देखो ऐसा किस लिए कहा जाता है, क्योंकि जब हम प्राइवेट ओनरशिप की बात करते हैं उत्पादन के साधनों पे, तो ये होता है प्राइवेट सेक्टर, और जब मैं कहता हूं उत्पादन के साधनों पे सामाजिक नियंत्रण, तो ये होता है गवर्नमेंट सेक्टर। तो आप यूं भी कर सकते हो सरल भाषा में कि mixed economy वो प्रणाली है जिसमें सरकार के साथ साथ निजी क्षेत्र भी एग्जिस्ट करे और दोनों मिलकर इकोनॉमिक एक्टिविटीज को आगे बढ़ाएं। तो ऐसी अर्थव्यवस्था, ध्यान से फिर से सुनिए कि mixed economy होती क्या है, एक ऐसी अर्थव्यवस्था जिसमें समाजवाद और पूंजीवाद दोनों के ही लक्षण हो, या फिर एक ऐसी अर्थव्यवस्था जिसमें सरकार के साथ निजी क्षेत्र भी हो और दोनों मिलकर इकोनॉमिक एक्टिविटीज को आगे बढ़ा रहे हो, that is the mixed economy. आपको बिल्कुल यहां तक कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा कि मिश्रित अर्थव्यवस्था होती क्या है और इसमें किस तरीके से मैं कहा कि राज्य के साथ साथ निजी क्षेत्र या मार्केट का भी अस्तित्व होता है। अब आइए दूसरी चीज मैं आपको समझा दूं कि किसी भी mixed economy का पैटर्न क्या होता है। ध्यान से सुनिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट चीज आपसे बताने जा रहा हूं कि what is the patterns of mixed economy. Mixed economy का पैटर्न क्या होता है। तो देखिए mixed economy में का जो पैटर्न है आपको समझने के लिए इसमें तीन एरिया को समझना होगा। एक है एरिया वन, एक है एरिया टू और एक है एरिया तीन। तीन भाग में मैंने इसे बांटा है। एरिया वन ऐसा है जिसमें उत्पादन और वितरण पे सरकारी जो है पूरी तरीके से नियंत्रण हो, production and distribution controlled by government. आप देखिए एरिया वन, एरिया वन मिश्रित अर्थव्यवस्था क्या क्या है, जिसमें उत्पादन और वितरण पे सरकारी नियंत्रण हो, सरकारी क्षेत्र का, जिसमें उत्पादन और वितरण का control and management by government sector, उत्पादन और वितरण पे सरकारी नियंत्रण हो, that is the area one. एक ऐसी एरिया मिलेगी आपको जिसमें उत्पादन और वितरण पर पूर्णतः सरकार ही नियंत्रण करेगा, उसमें प्राइवेट सेक्टर किसी तरह का नियंत्रण नहीं करेगा। एरिया टू आपको ऐसा मिलेगा जिसके उत्पादन और वितरण पे, प्रोडक्शन एंड डिस्ट्रीब्यूशन पे प्राइवेट और गवर्नमेंट दोनों ही आपको दिखाई देंगे, private as well as government. Area तीन आपको ऐसा मिलेगा जिसमें उत्पादन और वितरण पे सिर्फ प्राइवेट सेक्टर का कंट्रोल और मैनेज होगा। ध्यान से सुनिए, दो सब पे ध्यान दीजिए। यहां पे एक मैं बात कर रहा हूं कंट्रोल एंड मैनेजमेंट, मतलब नियंत्रण और प्रबंधन, और एक शब्द का यूज कर रहा हूं उत्पादन और वितरण, प्रोडक्शन एंड डिस्ट्रीब्यूशन। तो तीन तरह के एरिया आप किसी भी mixed economy में देख सकते हो। नंबर वन, एक ऐसी एरिया जिसमें उत्पादन और वितरण पे सिर्फ और सिर्फ सरकार हो।
उसका प्रबंधन और नियंत्रण सिर्फ सरकार करे। एक ऐसी एरिया आपको मिलेगी जिसमें उत्पादन और वितरण पे सिर्फ और सिर्फ निजी क्षेत्र हो। एक ऐसी एरिया मिलेगी जिसपे उत्पादन और वितरण पे सरकार के साथ साथ निजी क्षेत्र हो। अब माना जाता है दुनिया का जो सबसे शानदार mixed economy का एग्जाम्पल है वो इंडिया है। इंडिया जो है दुनिया का सबसे शानदार जो है mixed economy का एग्जाम्पल है। आप इंडिया में तीनों तरह के एरिया देख सकते हो। कुछ एरिया ऐसा देख सकते हो जिसका कंट्रोल और मैनेजमेंट पूरी तरीके से सरकार के ऊपर है, जैसे इंडियन रेलवे के ऊपर आप बात करोगे, या फिर एटॉमिक एनर्जी है उसका जो है माइनिंग है, ऐसे जो है तत्वों पे, वो सिर्फ गवर्नमेंट सेक्टर पे, उसमें किसी तरह का प्राइवेट नहीं है। और बहुत ऐसा चीज देखोगे जिसमें सिर्फ और सिर्फ प्राइवेट सेक्टर है, गवर्नमेंट कहीं नहीं है। और, और आफ्टर रिफॉर्म पीरियड उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद ये क्षेत्र बढ़ा है एरिया थ्री, जिसमें सिर्फ और सिर्फ प्राइवेट सेक्टर है, जो मार्केट के द्वारा बेस्ड है। जैसे एसी आप देखोगे सिर्फ प्राइवेट सेक्टर बना रहा है, ये फैन मेरे सामने चल रहा है सिर्फ प्राइवेट, डीएसएलआर से ये शूटिंग कर रहा हूँ पूरा पूरा प्राइवेट, ये जो बोर्ड है मेरा वो पूरा प्राइवेट सेक्टर, सामने मोबाइल मेरा पड़ा है वो पूरा प्राइवेट। तो एक ऐसी एरिया जिसमें प्रोडक्शन और डिस्ट्रीब्यूशन पूर्णतः जो है क्या होगा, प्राइवेट सेक्टर, पूर्णतः प्राइवेट सेक्टर, जिसमें उत्पादन और वितरण पूर्णतः प्राइवेट सेक्टर के ऊपर। और एक ऐसा भी एरिया होगा जिसमें उत्पादन और वितरण पे प्राइवेट के साथ साथ सरकारी क्षेत्र का भी आप देखोगे नियंत्रण होगा। जैसे लाइक एग्जांपल, जैसे आप हेल्थ का एग्जांपल ले लो, जब तुम हेल्थ में जाओगे तो एसपीजीआई है सरकारी, आप जाओगे एम्स सरकारी, लेकिन वहीं पे आप सहारा भी तो देखोगे, वहीं पे अपोलो मेडिक्स भी तो आप देख रहे हो, वहीं पे आप सहारा भी देख रहे हो। तो मतलब दोनों हैं, सरकार भी है प्राइवेट भी है। इसी तरह से आप जो है यूनिवर्सिटीज देख लो, एजुकेशन को उठाओ तो यूनिवर्सिटी, सेंट्रल यूनिवर्सिटी आपको दिखाई देगी जो बिल्कुल सरकारी है। साथ ही साथ आपको प्राइवेट यूनिवर्सिटी भी दिखाई देगी। अगर आप यूनिवर्सिटी ऑफ इलाहाबाद देख रहे हो, सेंट्रल यूनिवर्सिटी, तो अंबालिका इंस्टीट्यूट ऑफ आप जो है टेक्नोलॉजी भी देख रहे हो, पूर्णतः जो है प्राइवेट। तो कुछ एरिया ऐसे होंगे ना दोस्तों जो पूर्णतः सरकारी हो, कुछ एरिया ऐसे होंगे जो बिल्कुल प्राइवेट में होंगे, और कुछ एरिया ऐसे होंगे जो दोनों के मिश्रण के रूप में होंगे। तो इसको आप बोलोगे ये होगा इसका स्ट्रक्चर। एक मेरा दोस्त था, वो आईएएस का इंटरव्यू देने गया था, बड़ा शानदार उससे एक सवाल पूछा गया था, आइए हम आपसे शेयर करें। अगर आप इस कॉन्सेप्ट को समझ गए तो सोचिए कितना मजेदार सवाल उससे पूछा गया था। उसे यह पूछा गया था कि mixed economy क्या है, तो उसने बताया कि mixed economy एक ऐसी इकोनॉमी है जिसमें सोशलिज्म और कैपिटलिज्म के कैरेक्टरिस्टिक्स एक साथ पाए जाते हैं। फिर उससे पूछा गया कि और सरल बताओ, तो उसने वही बताया कि जिसमें निजी और सरकारी क्षेत्र एक साथ पाए जाते हैं, जिसको हम बोलते हैं mixed economy. तो बोर्ड ने पूछा कि आप ये बताओ दुनिया में कोई एक ऐसी इकोनॉमी का नाम बताओ जो mixed economy ना हो। ध्यान से सुनिए प्रश्न, बड़े मजेदार प्रश्न है। दुनिया में किसी एक इकोनॉमी का नाम बताओ जो mixed economy ना हो। अब क्या ये पूछना चाह रहा है बोर्ड? बोर्ड ये कहना चाह रहा है कि देखो अगर तुम यूएसएस, तुम अगर यूएसए को मानते हो और मानते हो कि वो कैपिटलिज्म है, तो कैपिटलिज्म है क्या सिर्फ मार्केट है, वहां क्या गवर्नमेंट सेक्टर है ही नहीं, उसका कहीं भी कंट्रोल मैनेजमेंट नहीं है? अरे भाई ऐसा तो हो सकता है ना, बहुत बड़ा प्राइवेट हो तो छोटा गवर्नमेंट हो। अगर तुम रसिया में चले जाओ तो बहुत बड़ा सरकार हो तो छोटा प्राइवेट हो। ऐसा तो कहीं हो ही नहीं सकता ना, पूर्णतः गवर्नमेंट हो इकोनॉमिक एक्टिविटीज ऑपरेट कर रही हो, या फिर कहीं ऐसे तुम नहीं जा सकते हो जहां सिर्फ सिर्फ प्राइवेट इकोनॉमिक एक्टिविटीज को ऑपरेट कर रहा हो, मैनेज कर रहा हो, कंट्रोल कर सकता हो, कहीं भी उसमें सरकारी क्षेत्र, ऐसा दुनिया में कोई देश नहीं है। दुनिया में हर देश में तुम देखोगे दोस्त कि बड़ा गवर्नमेंट छोटा प्राइवेट, बड़ा प्राइवेट छोटा गवर्नमेंट होगा ही होगा। इसलिए मैं कहता हूं कि दुनिया के सभी देश मिक्स्ड इकोनॉमी है। बोर्ड ने पूछा, बोर्ड ने फिर ये कहा, हाँ, तो आप समझ रहे हो ना, तो यहां पे मैं ये कह रहा हूं आपसे कि उससे सवाल ये पूछा गया कि दुनिया के फिर हर इकोनॉमी mixed economy है, क्योंकि बड़ा गवर्नमेंट छोटा प्राइवेट, बड़ा प्राइवेट छोटा गवर्नमेंट होता है। लेकिन ऐसा है नहीं दोस्त, दुनिया की सारी इकोनॉमी mixed economy नहीं है। फिर mixed economy कैसे मानोगे कि कोई इकोनॉमी mixed economy है? फिर आपके पास तरीका क्या है, कैसे आपको लगेगा कि किसी इकोनॉमी को हम mixed economy कहें? किसी इकोनॉमी को mixed economy कहने के लिए बहुत जरूरी है कि हम पार्लियामेंट्री प्रोसीजर से ये बताएं कि we are a mixed economy. अब देखो, इंडिया को माना जाता है कि दुनिया का सबसे बेस्ट एग्जांपल है mixed economy का। क्यों माना जाता है? क्योंकि इंडिया एक्चुअल में, इंडिया एक्चुअल में अपने डायरेक्टिव प्रिंसिपल के माध्यम से, अगर आप कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल चार नंबर पढ़ोगे, भाग पार्ट फोर पढ़ोगे, तो उसमें बहुत क्लियर कट जो डायरेक्टिव प्रिंसिपल है, नीति निर्देशक तत्व, उसमें बहुत हद तक स्पष्ट किया गया है कि किस तरीके हम mixed economy को स्टेब्लिश कर रहे हैं। ओके, तो यहां पे देखो, दुनिया के प्रत्येक देश को mixed economy तब मानोगे जब वो पार्लियामेंट्री प्रोसीजर से बताए कि what is the role play by government and what is the role played by private. स्पष्ट करे कि सरकार जो है निजी क्षेत्र क्या रोल प्ले करेगा और किस तरीके का रोल प्ले किया जाएगा आ, सरकारी क्षेत्र के द्वारा। इसका मतलब दुनिया की सभी इकोनॉमी जो है mixed economy नहीं होती है। अब एक चीज यहां पे समझो कि mixed economy कंपलसरी एक प्लान्ड इकोनॉमी होगी। mixed economy कंपलसरी निश्चित रूप से एक मिश्रित अर्थव्यवस्था, एक प्लान्ड आयोजित अर्थव्यवस्था होगी। प्लान्ड इकोनॉमी का मतलब ये क्या होती है? आयोजित अर्थव्यवस्था। आयोजित अर्थव्यवस्था या नियोजित अर्थव्यवस्था का मतलब सिर्फ इतना ही नहीं कि मॉनेटरी और फिस्कल पॉलिसी के माध्यम से वो कंट्रोल करे, बल्कि ये है कि वो एक इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करे जिससे कि जिससे कि दो म्यूचुअल एक्सक्लूसिव गोल को एक साथ हम आगे बढ़ा सकें। ध्यान से सुनिए जो मैं शब्दों को कह रहा हूं। देखो, mixed economy में योजना बहुत महत्वपूर्ण हो जाती है, इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है क्योंकि mixed economy में एक तरफ कैपिटलिज्म है और कैपिटलिज्म में सबसे महत्वपूर्ण है इंडिविजुअल प्रॉफिट। प्रत्येक व्यक्ति अपने लाभ के लिए काम कर रहा है, प्रत्येक व्यक्ति अपने लाभ के लिए काम कर रहा है।
कैपिटलिज्म में मैंने कहा कि पूंजीवाद भी है, बाजार भी है और सरकार भी है। तो पूंजीवाद में प्रत्येक व्यक्ति अपने लिए काम कर रहा है। समाजवाद में क्या है, प्रत्येक समाजवाद में क्या है, सरकार है, और सरकार किसके लिए काम कर रही है, कल्याण के लिए काम कर रही है। तो देखो, दो चीजें एक साथ मिल नहीं सकती हैं। एक तरीके से लाभ है और दूसरी तरफ कल्याण है। कभी भी ये दो म्यूचुअल, इसको बोला जाता है म्यूचुअल एक्सक्लूसिव गोल, परस्पर अपवर्जी उद्देश्य, ये कभी मिलते नहीं है। लाइक एग्जांपल ध्यान से सुनिए, मैं कहना क्या चाहता हूं। ये जो म्यूचुअल एक्सक्लूसिव जो गोल है ना, वो कभी मिलते ही नहीं है। लाइक एग्जांपल, तुम, तुम अगर <laughs> सहारा की बात करो, मैं हॉस्पिटल की बात कर रहा हूं, तो आजकल लखनऊ में डेंगू बहुत फैला हुआ है और लोग बता रहे हैं कि अगर कोई चला जा रहा है मरीज और प्राइवेट हॉस्पिटल में दो तीन चार दिन एडमिट रह रहा है तो उसकी दो तीन लाख की बिल बन जा रही है, जैसे कि कोविड में बनता था। तो उसका उद्देश्य क्या है, ज्यादा से ज्यादा लाभ कमाना, और गवर्नमेंट का उद्देश्य क्या है, सामाजिक कल्याण बढ़ाना। तो यार सामाजिक कल्याण और प्राइवेट लाभ एक साथ मिलेंगे कैसे, ये परस्पर विरोधी हैं। आप समझ रहे हैं कि नहीं? ये सिर्फ राजनीति में होता है कि परस्पर विरोधी चीजें एक साथ मिल जाती हैं। मायावती समाजवादी पार्टी के साथ मिल सकती हैं, समाजवादी पार्टी मायावती के साथ मिल सकता है, ये सिर्फ राजनीति में हो सकता है। बट यहाँ पे ये बहुत मुश्किल है कि किस तरीके से हम दो विरोधी हितों को एक साथ मिला लें, बहुत मुश्किल है। दो जो म्यूचुअल एक्सक्लूसिव गोल है, मतलब गवर्नमेंट क्या चाहती है, वेलफेयर, कि आपका कल्याण हो। प्राइवेट क्या चाहता है कि उसको लाभ हो। तो लाभ और कल्याण मिलते कहाँ हैं भाई? लाभ ज्यादा होगा तो कल्याण कम होगा, कल्याण ज्यादा कम होगा तो ज्यादा होगा तो लाभ कम होगा। लेकिन अब सरकार की ये बहुत बड़ी यहाँ पे एफर्ट होगी कि किस तरीके से वो म्यूचुअल एक्सक्लूसिव गोल को मिलाए। बहुत बड़ा चैलेंज है गवर्नमेंट के सामने कि वो म्यूचुअल एक्सक्लूसिव जो गोल्स है उसको एक साथ सेट करे। इसलिए कहा जाता है कि mixed economy एक कंपल्सरी आयोजित और प्लान्ड इकोनॉमी होगी। बिना प्लानिंग किए आप कभी भी ये जो म्यूचुअल एक्सक्लूसिव जो टारगेट है, गोल्स है, उसको आप मिला नहीं सकते हो। ये मेरा स्लाइड नंबर टू कह रहा है। अब इसमें देखिए कुछ फैक्ट्स हैं। Planning process in mixed economy, मैंने जैसा कि आपको स्पष्ट किया कि जो mixed economy होगी वो नियोजित अर्थव्यवस्था होगी, उसमें प्लानिंग की आवश्यकता पड़ेगी। तो प्लानिंग प्रोसीजर क्या होगी, क्या होगी प्लानिंग प्रोसेस? अब देखो, जो किसी भी mixed economy की जो प्लानिंग प्रोसीजर है वो डिपेंड करती है कि पब्लिक सेक्टर किस सीमा तक सामाजिक दृष्टि से निर्धारित उद्देश्यों को पूरा कर पाता है। तो जो सरकारी क्षेत्र है, जो सोशल पॉइंट को ध्यान में रख के जो गोल डिटरमाइन किया है वो कहां तक उसको फुलफिल कर पा रहा है। दूसरा चीज ये कि गवर्नमेंट किस सीमा तक प्राइवेट सेक्टर को सामाजिक उद्देश्यों को पूर्ति के लिए प्रेरित कर सकती है। मैंने बताया कि प्राइवेट जो सेक्टर है बेसिकली वो कैपिटलिज्म का कैरेक्टरिस्टिक्स है और इसका गोल क्या है, इसका गोल है अधिकतम लाभ कमाना। तो सरकार जो है प्राइवेट सेक्टर को किस तरीके से प्रेरित करे कि वो भी जो है कहीं ना कहीं एक तरीके से बैलेंस्ड अप्रोच रखे, ये बहुत हद तक रखता है। अब ये देखिए, ये बहुत एक बहुत ही बर्निंग टॉपिक है। आप जब देखोगे आजकल का जो डेमोक्रेटिक सोसाइटी है और एक तरीके से कई बार लोग कहते हैं कि जो गवर्नमेंट है उसको प्राइवेट बहुत हद तक प्रभावित करता है। आप यूएसए में देखते हो कि डोनाल्ड ट्रंप जैसा व्यक्ति जो है यूएसए का प्रेसिडेंट बन जाता है। There is no difference between Donald Trump and Vijay Mallya साहब, दोनों एक तरह के लोग हैं भाई। वहां पर तो कारपोरेट किस तरीके से गवर्नमेंट के ऊपर हावी है। तो आप देखो यहां पे यह कहा जा रहा है कि गवर्नमेंट किस हद तक प्राइवेट सेक्टर को सामाजिक उद्देश्यों की जो प्राप्ति है उसको प्राप्त करने में प्रेरित कर पा रही है, इसके ऊपर भी निर्भर करता है। और फिर ये कि गवर्नमेंट किस सीमा तक निवेश संबंधित समस्याओं को सॉल्व कर पा रही है, क्योंकि गवर्नमेंट और प्राइवेट जब इन्वेस्टमेंट करते हैं तो दोनों के ऑब्जेक्टिव डिफरेंट होते हैं। भाई प्राइवेट इन्वेस्टमेंट करेगा उसको लाभ चाहिए, गवर्नमेंट इन्वेस्टमेंट करेगी तो उसको कल्याण जो है अधिक करना है। तो ये किस तरीके से करें ये बहुत एक बड़ी बात हो जाती है। तो प्लानिंग प्रोसीजर की जो प्रोसेस है वो मिक्स्ड इकोनॉमी में बड़ा टिपिकल है। इसमें गवर्नमेंट को एक बहुत एक्टिव या कहिए प्रोएक्टिव रोल प्ले करना पड़ेगा, क्योंकि उसको कल्याण के साथ साथ प्राइवेट सेक्टर को किस तरीके से उससे समायोजन बैठाए, किस तरीके से उसे एडजस्ट करे, ये भी एक बहुत बड़ी बात है और इसी के ऊपर आपकी सफलता निर्भर भी करती है। तो इस स्लाइड में मैं आपसे ये बात करना चाह रहा था। अब देखिए भारत सरकार ने क्या किया है जिससे कि इस सफलता को वो आगे बढ़ाए, किस तरीके से mixed economy का पैटर्न अडॉप्ट किया है। देखिए mixed economy के जब हमने पैटर्न चुना शुरू में तो नेहरू महालनोबिस मॉडल, जिसकी मैं अगले क्लास में बात करूंगा, उसमें साफ साफ ये क्लियर था कि जब तक गवर्नमेंट सेक्टर एक बड़ा जो है बिग पुश ना करे तब तक जो है आपके वहां टेक ऑफ नहीं होगा, तब तक आप जो है उड़ान की अवस्था में, आत्मस्फूर्ति की अवस्था में आ नहीं पाओगे। तो यहां पे देखो सबसे बड़ी चैलेंज था स्ट्रॉन्ग इंडस्ट्रियल बेस। एक बहुत बड़ा जो एक औद्योगिक जो आपका बेस बनाना है वो किस तरीके से हम बनाएं। तो यहां पे देखो defence, heavy and basic industry, railway etcetera, ये सारी चीजों को क्रिएट करने की, इन सब चीजों को बनाने की रिस्पॉन्सिबिलिटी सरकार ने अपने ऊपर ले लिया। तो बेटा defence, heavy basic industry, railway etcetera, जितनी भी चीजें आप देखोगे जो जिससे जो मजबूत औद्योगिक आधार बन सके वो सरकार ने अपने ऊपर ले लिया। ओके, दूसरा देखो इकोनॉमिक इंफ्रास्ट्रक्चर, जिससे कि इन्वेस्टमेंट आपका बहुत फ्रूटफुल हो सके, जिसमें आप ट्रांसपोर्टेशन ले सकते हो, सड़कें ले सकते हो, आप इसमें जो है कम्युनिकेशन ले सकते हो, एनर्जी के सोर्सेज ले सकते हो, रेलवे, पोस्टल, एयरवे, ये सारी चीजें देख सकते हो। जो बिना किसी भी इकोनॉमी जब तक इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत स्ट्रांग नहीं हो तब तक आपके वहां डेवलपमेंट नहीं हो सकता। और आप जानते हो कि इंफ्रास्ट्रक्चर एक ऐसी चीज है जिसमें बहुत बड़ा इन्वेस्टमेंट रिसोर्स चाहिए। और सबसे बड़ी बात मैं ये बताऊं कि इसको इंपोर्ट भी नहीं कर सकते हो। और किसी भी इकोनॉमी की प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्सरी सेक्टर कितना ग्रो करेगा, इट डिपेंड्स अपॉन इंफ्रास्ट्रक्चर. आधारभूत संरचना जो कि नेट के आप देखोगे सिलेबस का पार्ट है, बिना डेवलप किए कभी भी आप जो है आगे नहीं बढ़ सकते हो। जब तुम पढ़ते हो ना कि comparative study between China and India और इसका ग्रोथ पैटर्न जब एनालाइज करते हो तो देखते हो कि जो चाइना तुमसे इसलिए आगे है ना कि उसने इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के लिए ज्यादा इन्वेस्टमेंट किया, उसका इंफ्रास्ट्रक्चर आपसे बहुत स्ट्रांग है, इसलिए उसकी जो कैपिटल आउटपुट रेशियो है वो कम है। मतलब पर यूनिट प्रोडक्ट को प्रोड्यूस करने की जो उनकी पूंजी लग रही है वो कम आ रही है, कैपिटल आउटपुट रेशियो कम है, क्योंकि उन्होंने बेहतर इंफ्रास्ट्रक्चर लगाया है, उनकी टेक्नोलॉजी आपसे बेहतर है। तो किसी भी इकोनॉमी की जो ग्रोथ है वो डिपेंड्स करती है इकोनॉमिक इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर, और इकोनॉमिक इंफ्रास्ट्रक्चर का आप डायरेक्ट इंपोर्ट नहीं कर सकते हो। किसी भी इकोनॉमी की प्राइमरी, सेकेंडरी, जो टर्सरी सेक्टर की एक्टिविटीज है उसका ग्रोथ है ultimately depends upon economic investment. जो, जो रोड्स है, ट्रांसपोर्टेशन है, कम्युनिकेशन है, एनर्जी है, एक्सप्रेस वे है, रेलवे है, पोस्टर है, एयरवे, ये सब आपके बताते हैं कि किस तरीके से आपके वहां डेवलपमेंट होगा। ये सब सरकार ने अपने ऊपर लिया कि शुरू में प्राइवेट सेक्टर के पास इतना ज्यादा वो नहीं था कि इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करे, क्योंकि इंफ्रास्ट्रक्चर एक ऐसी चीज होती है जिसकी लॉन्ग जेस्टेशन पीरियड होती है, जिससे कि आप इन्वेस्टमेंट करोगे तो उत्पादन बहुत देर बाद आपको मिलेगी। ऐसा नहीं है कि आपने इन्वेस्टमेंट किया और तुरंत आपको प्रोडक्शन मिलना शुरू हो गया, तो ऐसा कुछ नहीं होगा। ओके, तो आप समझ सकते हो। फिर आप देखो गवर्नमेंट ने इसी क्रम में नेशनलाइजेशन किया। क्या किया? इसी क्रम में राष्ट्रीयकरण किया। अब राष्ट्रीयकरण कैसे किया आप देखो, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस का, बैंकों का, इंश्योरेंस का। आप देखते हो ना 1969 में जो है बैंकों का राष्ट्रीयकरण शुरू किया जाता है, 80 में फिर बैंकों का राष्ट्रीयकरण होता है, पहले 14 बैंकों का, फिर 6 बैंकों का। गवर्नमेंट ही चाह रही थी कि जो बड़े बड़े फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है, बैंक है, उसके ऊपर सोशल कंट्रोल करें, उसको नेशनलाइज करें, ताकि, ताकि वो पब्लिक के वेलफेयर के लिए काम कर सकें। आप देखोगे जब सेकेंड प्लान, अ, भारत में आया और भारत में जो second industrial policy resolution Pandit Nehru ने, अ, संसद में रखा था, तो साफ-साफ उसमें ये था कि we want to introduce Samajwadi राज्य की स्थापना। वो हमारा एक संवैधानिक हम लोगों ने रखा। जब भारत में 1950 में आप देखोगे जब संविधान आया ना, तो उसमें एक शब्द था कि हम चाहते हैं कि, अ, हम समाजवादी राज्य की स्थापना करें, वी वांट टू प्रमोट जो social, socialistic patterns of society. Samajwadi राष्ट्र की स्थापना तभी हो सकती थी जब सभी वर्गों को, सभी वर्ग, सभी वर्गों को जो सरकारी सेवाएं हैं उससे लाभान्वित करें। तो आपने देखिए नेशनलाइजेशन की प्रक्रिया शुरू की, एयरपोर्ट का नेशनलाइजेशन हुआ, बैंकों का नेशनलाइजेशन हुआ, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस का जो है, अ, जो जितनी भी चीजें वो सब क्या हुआ, सबका नेशनलाइजेशन किया गया। और फिर गवर्नमेंट एक बड़ा स्टेप उठाया, एमआरटीपी कमीशन। जो एमआरटीपी कमीशन था, monopolistic and restrictive trade practice commission, ये क्या करता था, ये देखता था कि अगर किसी, अ, इंस्टीट्यूशन, किसी भी इंडस्ट्री की, किसी भी जो है एंटरप्रेन्योर की जो पूंजी थी उससे संबंधित पूंजी 100 करोड़ से ज्यादा थी या 1/4 की सप्लाई के लिए करता था। कोई भी इंडस्ट्री भारत में ऐसी थी, आप देखो कि 1969 में एमआरटीपी एक्ट आया था और 1970 में आप देखोगे एमआरटीपी कमीशन आया था। तो एमआरटीपी कमीशन क्या करता था, वो देखता था कि इकोनॉमी में कहीं मोनोपोली पावर तो क्रिएट नहीं हो रही है।
आर्थिक जो धन है वो कुछ लोगों के हाथ में तो केंद्रित नहीं हो रहा है। तो वो क्या करता था कि जब भी देखता था कि किसी उद्योग या उससे इंटरकनेक्टेड जो जो फर्में थी, अगर उनकी पूंजी 100 करोड़ से ज्यादा होती थी तो उनको चेक करना शुरू करता था कि आपने प्रॉफिट कैसे जनरेट किया, आपने कौन सा काम किया है। तो इससे क्या होता था, इससे क्या होता था, आ, पूरी तरीके से आपने क्या किया कि अपने उद्योगों को कम करने का प्रयास किया। तो आप देखोगे ना, एमआरटीपी कमीशन हटा दिया गया है, उसके जगह पे अब कंपटीशन एक्ट आ गया है। लेकिन ये जब शुरू में काम इसलिए किया गया था कि धन का संकेंद्रण कुछ हाथों में ना हो। ये देखिए शुरू में मैं कहना ये चाहता हूं कि किस तरीके से प्लानिंग प्रोसीजर में गवर्नमेंट ने बहुत हद तक, can you do a crash course on the Indian economy sir please, मेरा ये नंबर है, ले लीजिए आप लोग जरा, 63734827, इस पे आप लोग मैसेज कर सकते हैं। Six three zero six three zero six three zero seven three seven four eight two seven, ये व्हाट्सएप नंबर है, इस पे आप लोग बात कर लीजिएगा। सर कमेंट नहीं ले रहे हैं। अरे बेटा कमेंट अगर लेते चले ना बेटा, तो जो तुमको जितनी अच्छी से पढ़ा सकते हैं ना बेटा, कमेंट जो है आपका मैं देख रहा हूँ कि कौन कुछ पूछ रहा है ऐसा, तो आप कौन सा जो है कमेंट आप, आप चाहते हैं मैं आपका ले लूँ बेटा, आप बताओ। चाइना ऑलवेज डंपिंग ये आपका ले लूँ, या फिर चाइना में पॉपुलेशन, पॉपुलेशन हुए हुए भी इंडिया से बेटर है, ये क्या ले लें आप बताइए, बताइए बेटा। हिंदी में भी लिखा करो सर, ये बढ़िया चीज़ आपने कहा कि हिंदी में भी लिखें। अच्छा चलिए हिंदी में लिख देंगे। और बताइए कौन सा कमेंट ले लें दोस्त, बताओ कौन सा कमेंट ले लें आप लोग, बताओ। चलो ठीक है बेटा, बिल्कुल कमेंट देंगे, जब आप कोई सवाल पूछोगे तो मैं जरूर लूंगा। मैं देख रहा हूं सारे कमेंट आपको, लेकिन मुझे लगता है कि ज़्यादा जो है कंसंट्रेशन के साथ जब कोई ऐसा सवाल आएगा तो मैं जरूर लूंगा। अभी आप लोग सिर्फ कुछ बातें ही बता रहे हो कि ये ऐसी है, कोई सवाल अभी आपका नहीं आया, इसलिए मैं कमेंट को ले नहीं रहा था, डोंट वरी। तो मैं ये बता रहा हूँ कि किस तरीके से इंडिया ने स्टेप उठाया जिससे कि आप बेटर कर सकते थे, प्लानिंग को आगे ले जा सकते थे। अब आप आगे आप आ जाएंगे इस पे, public distribution system protect the interest of deprived society. अब आपने कहा हिंदी में लिखिए तो मैं जरूर हिंदी में इसका लिखता हूं। ये बहुत आसान चीज है। इसमें यह कहा जा रहा है कि सार्वजनिक वितरण प्रणाली की शुरुआत की गई। इसमें क्या की गई? सार्वजनिक वितरण प्रणाली की शुरुआत की गई। सार्वजनिक वितरण प्रणाली की शुरुआत, सार्वजनिक वितरण प्रणाली की शुरुआत की गई, प्रणाली की शुरुआत की गई, की शुरुआत की गई।
और ये था protect interest of the deprived society, जिससे वंचित जो गरीब हैं या जो वंचित वर्ग हैं, वंचित वर्ग, उनके हितों की रक्षा किया जा सके, उनके हितों को संरक्षित कर सके, उनके हितों को संरक्षित कर सके, संरक्षित कर सके। मनोज रावत यूजीसी नेट का करा तो रहे हैं बेटा, यूजीसी नेट का ही कोर्स करा रहे हैं। सर मेरा नेट नहीं क्लियर हुआ है, बिल्कुल क्लियर हो जाएगा सुधा मौर्य, डोंट वरी। जो मैंने नंबर दिया है उसके ऊपर आप मुझसे बात करिए, मुझसे नोट्स लीजिए। ओके, एनबीएस के बारे में स्ट्रेटजी बताएँ प्लीज़, एनबीएस के लिए बताएँ सर प्लीज़। बेटा क्या करना है एनबीएस के लिए, इकोनॉमिक्स कहीं चेंज नहीं हो जाती है, बस आपको लिखना आना चाहिए, थोड़ा सा प्रैक्टिस कर लीजिए। तो आप थोड़ा सुन तो लीजिए। जो मैं पीडीएस की बात कर रहा हूं, सार्वजनिक वितरण प्रणाली, पूरी क्लास इसके ऊपर लूंगा, बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसके ऊपर सवाल बहुत पूछा जाता है। हाँ, तो मैं कह रहा हूँ सार्वजनिक वितरण प्रणाली। देखिए जब आप देखोगे सेकेंड प्लान के बाद, एक्चुअली आप देखोगे, सॉरी, उन्नीस सौ, सेकेंड वर्ल्ड वार के बाद एक तरीके से भारत में सार्वजनिक वितरण प्रणाली शुरू की गई थी। लेकिन भारत में जो पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम है, जिसको हम ये आप समझिए सामान्य भाषा में जो आप जानते हो पीडीएस, जो राशन की दुकान होती है जिसमें बहुत ही सस्ते रेट पे जो फूड ग्रेन डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है देश में, उसको हम पीडीएस बोलते हैं, पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम। उसमें अलग अलग रेट से हमेशा डिस्ट्रीब्यूट किया जा रहा है। पहले एपीएल के लिए अलग रेट, बीपीएल के लिए अलग रेट, और अंत्योदय अन्न योजना जो बिल्कुल डिप्रीव्ड सोसाइटी थी उसके लिए अलग अलग रेट से हम लोगों ने फूड ग्रेन खूब डिस्ट्रीब्यूट किया। तो भारत सरकार में 1965 के बाद आप देखोगे जो पीडीएस प्रोग्राम है वो बहुत अच्छे से चला। पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम 1965 के बाद इसलिए चला क्योंकि दो बड़े बड़े इंस्टीट्यूशन खोले गए, एक फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया, एक इंडियन इंडियन प्राइस कमीशन, भारतीय भारतीय जो है प्राइस कमीशन की, कीमत आयोग और जो है फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया, ये दो बड़े बड़े जो है इंस्टीट्यूट जब संस्थाएं खुली तभी से आप देखोगे भारत में पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम बहुत अच्छे से काम किया। जो फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया था, एफसीआई था, वो खाद्यान्नों को कलेक्ट करता था, स्टोर करता था और वितरित करता था। जो कृषि कीमत और लागत आयोग, इस समय सीएसीपी बोलते हैं, पहले उसको कृषि कीमत आयोग सीएपी बोलते थे, अब बोलते हैं सीएसीपी, कृषि कीमत और लागत आयोग, जिसके विषय में आपको नेक्स्ट क्लास में मैं चर्चा करूंगा। ये मिनिमम सपोर्ट प्राइस क्या हो, प्रोक्योरमेंट प्राइस क्या हो, इशू प्राइस क्या हो, ये करता है। तो कुल मिला जुला के पीडीएस के माध्यम से हम गरीबों को उनके लाइवलीहुड को चलाने के लिए बहुत सस्ते रेट पे फूड ग्रेन बांटे। तो कहीं ना कहीं आप देखोगे जो सरकार ने जो प्रयत्न किए हैं वो प्लानिंग को बेटर करने के लिए और किस तरीके से एक डिप्रिव्ड सोसाइटी को हम प्रोटेक्ट करें उसके लिए रहा। जैसे आप देखो बेटर डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम, मतलब आय का बेहतर वितरण, हिंदी आय का बेहतर वितरण। अब आय का जब मैं बेहतर वितरण कहता हूं तो आय के बेहतर वितरण में क्या है, एक तो टैक्स बर्डन है और दूसरा ट्रांसफर है। मतलब हम लोगों ने अमीरों के ऊपर ज्यादा टैक्स लगाए और उसका बंटवारा किसमें कर दिया, गरीबों के बीच कर दिया। तो हम लोगों ने क्या किया, टैक्स जो है बर्डन अमीर लोगों से टैक्स लिया और उसका बंटवारा किसमें कर दिया, डिप्रिव्ड सोसाइटी में कर दिया। तो इस तरीके से हम लोगों ने क्या एक प्रयास किया कि किस तरीके से हम लोग बेटर कर सकें, किस तरीके से हम प्लान्ड इकोनॉमी में प्राइवेट के साथ साथ जहां प्राइवेट का एकमात्र उद्देश्य लाभ कमाना है, उस तरह समाजवादी राज्य का स्थापना कल्याण, तो किस तरीके से हम लाभ को और हित को एक साथ मिला सकते हैं, इसके ऊपर हम फोकस कर रहे थे। तो देखिए इस छोटे से क्लास में मैं बेसिकली इंट्रोडक्शन दे रहा था आपको कि किस तरीके से प्लानिंग प्रोसीजर हम लोगों का चला है, किस तरीके से हम लोगों ने प्लानिंग किया है डेवलपमेंट का। तो दोस्तों ये जो है नेट की प्रथम क्लास थी जिसमें इंडियन इकोनॉमी से हम शुरू किए, और मैंने इसलिए शुरू किया कि इंडियन इकोनॉमी से ज़्यादा प्रश्न पूछे गए। तो आपको नोट्स चाहिए या किसी तरह की और क्वेरी चाहिए तो मैंने आपको पहले ही अपना नंबर दे दिया है, फिर से नोट कर लीजिए आप लोग। इसके ऊपर आप लोग व्हाट्सएप करिएगा, कॉल मत करिएगा, 6307374827। अगर कोई नोट संबंधित या इस तरह की संबंधित अगर आपको कोई भी मुझसे बात करना हो तो आप मुझसे कर सकते हैं। तो ओके, तो चलते हैं। आप लोग अपना बहुत ध्यान रखिए और हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, और ये अपने मन में रखिए कि हमको हमेशा ही अच्छा करना है, बड़ा करना है, बेटर करना है। ओके, तो आओ कुछ अच्छा करें, आओ कुछ बड़ा करें, कुछ करके दिखाओ, कुछ बन के दिखाओ। Thank you so much, God bless you dear friend, good night.